दोस्तो आज मैं आपको दुनिया के पांच ऐसे लोगों के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनका चाकर भी मोद कुछ नहीं बिगाड पाई ये वो लोग थे जिन्होंने आकरी सांस तक मोद से लड़ाई की और फिर उसे हरा दिया बलेक मंबा देनी पियेनर नाम का एक व्यक्ती जब अकेले जंगल में घुम रहा था तो उसके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में उसने सपने में भी नहीं सोचा था जब वो एक नदी को पार कर रहा था तब उसे एक जेरिला साप काट लेता है जिसके बाद उसे अंदाजा हो जाता है कि वो जल्दी मनने वाला है लेकिन उसने हार नहीं मानी और अपनी कार को 108 किलोमेटर की स्पीट से तब तक चलाया जब तक कि उसे कोई दूसरी गाड़ी नहीं दिख गई हो और किसमत से वो होस्पिटल पहुँचने में कामियाब हो गया जिसके बाद उसकी जान बचा ली गई मेरा थोन रनर फ्रांस में एक मेरा थोन होती है जो लगबग 6 दिनों तक चलती है साल 1994 में एक रनर जिसका नाम माउरो प्रोस पेरी था उसने भी इस रेस में पार्टिसिपेट किया था जब वो रेगिस्तान के बीच से जा रहा था तो अचानक एक रेत का तूफान उसे गेल लेता है जिसकी वज़े से उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता और वो रास्ता बटक जाता है जिसके दोरान करीब 9 दिनों तक वो चमकादड छिपकली और कीडों को खाकर अपनी भूग मिटाता रहा और फिर 186 मील चलने के बाद वो अलजेरियन मिलिटरी बेस के नजदीक जाकर बेयोस हो गया जिसके बाद लोगों ने उसे बचा लिया साल 1982 में इस्टिवन की बोट एक तूफान में किसी अंजान चीज से टकरा जाती है जिसकी वजे से उसकी बोट पानी में डूब जाती है और वो एक लाइफ बोट पर फस जाता है जिसमें वो मचलियों से अपनी भूग और बारिस के पानी से अपनी प्यास बुजाता है करीब 76 दिनों तक समुंदर के बीच फसे होने के बाद एक मचुवारे ने उसे देख लिया और उसे होस्पिटल तक पहुँचाया अगर आपने 127 हवर्स मुवी देख रखी है तो आपको ये स्टोरी पहले से पता होगी जब आरोन ब्लू जोन केनियोन जगे को एक्स्प्लोर कर रहा था तो पेर फिसलने की वज़े से वो नीचे गिर जाता है और उसका हाथ एक चटान के नीचे फस जाता है करीब पांच दिनों तक वो वही फसा रहता है चोते दिन उसने अपने फसे हुए हाथ को काटने की कोशिस की ताकि वो उस जगे से निकल सके लेकिन वो इसमें काम्याब नहीं हो सका और फिर जब उसने उम्मीद छोड़ दी तो उसने साइड की दिवार पर अपना नाम लि इसलिए वीडियो को जरू लाइक कर दें और वीडियो की नीचे एक लाल बटने उस पे क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद प्ली सब्सक्राइब करना न भूलें